Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम MCC के दो नोटिस के बारे में बात करेंगे। पहला नोटिस है कॉलेज ऑफ नर्सिंग यानी बीएससी नर्सिंग के कॉलेजेस के बारे में बात करेंगे जो MCC की Counselling में पार्टिसिपेट करेंगे। दूसरा नोटिस रिफंड के regarding है, यानी 2018 से लेकर के 2021 तक जो स्टूडेंट MCC के रिफंड के लिए एलिजिबल थे और उनको रिफंड नहीं मिला है, उसके बारे में ये नोटिस है। तो ये दोनों नोटिस के बारे में हम बारी-बारी से बात कर लेते हैं। सबसे पहले कॉलेज ऑफ नर्सिंग प्रोग्राम के बारे में बात करते हैं। तो पिछले साल जो कॉलेज ऑफ नर्सिंग के लिए कॉलेज पार्टिसिपेट किए थे, जिन कॉलेज ने पार्टिसिपेट किया था, उनमें आईपीयू की ये छह कॉलेज भी थे, यानी कि Lakshmi Bai Batra, Saint Stephen college of nursing Hindu Rao hospital, college of nursing Kasturba hospital, Panna Dai college of nursing और Shakuntala Devi college of nursing. तो ये छह कॉलेजेस ने हालाँकि किया तो था, इन्होंने बाद में पार्टिसिपेट किया था, लेकिन MCC की Counselling में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था 2022 की Counselling में, MCC की Counselling में। अब इस साल इन कॉलेजेस की counselling गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी यानी आईपीयू द्वारा करवाई जा रही है और ये आईपीयू के अंडर ही आते हैं, तो इनकी Counselling बीएससी नर्सिंग के लिए आईपीयू के द्वारा करवाई जाएगी। और इसके बाद में जो MCC द्वारा Counselling करवाई जाएगी उसमें आईपीयू का कॉलेज वीएमएमसी भी है नर्सिंग के लिए और इसमें आरएमएल भी है। तो ये दो दो कॉलेज हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी के हैं ये। इसके बाद में जो नेक्स्ट कॉलेज है C O N F N C college है ये न्यू दिल्ली का, इसकी Counselling भी MCC द्वारा करवाई जाएगी। और एलएचएमसी जो लेडी हार्डिंग का है उसकी Counselling भी एमएमसी द्वारा करवाई जाएगी। राग की कांस जो Rajkumari Amrita Kaur college of nursing है उसकी Counselling भी MCC द्वारा करवाई जाएगी और भोपाल की Counselling नर्सिंग द्वारा करवाई जाएगी यानी MCC द्वारा करवाई जाएगी। भोपाल और BHU में मेल कैंडिडेट के लिए सीटें भी अवेलेबल हैं इन इंस्टीट्यूट में, तो इनकी Counselling MCC द्वारा करवाई जाएगी। तो ये तो है नर्सिंग के regarding. इसके बाद में अगर हम बात करते हैं आगे तो ये रिफंड के regarding है, यानी कि MCC पर 2018 से लेकर के 2021 तक जिन कैंडिडेट ने registration किया था, सिक्योरिटी fees डिपॉजिट की थी, लेकिन उनकी सिक्योरिटी fees रिफंड नहीं हो पाई। हो सकता है किसी का अकाउंट क्लोज हो गया हो, किसी का कार्ड बंद हो गया हो, उसी वजह से रिफंड नहीं हो पाया था ये।
अगर इसमें आपको कोई डाउट है तो आप इस पे finance M C C at life care H L L dot com पर आप इसमें मेल कर सकते हैं और इसके साथ इसमें आपको एक एफिडेट भी भेजना है। कोर्ट के जो नोट नोटराइज्ड स्टाम्प है, स्टाम्प पेपर पर वो एफिडेट भेजना है, इसमें एनेक्सर दिया गया है। और इसमें आपको रिफंड के लिए, प्रोसेस के लिए कार्रवाई करनी है, तो आपका यहाँ रिफंड हो जाएगा। अब इसके साथ साथ आपको जो डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, कॉपी ऑफ आधार कार्ड है, एडमिट कार्ड है, इसके बाद में बैंक अकाउंट की डिटेल है और बैंक अकाउंट जिसमें आप रिफंडेड करना चाहते हैं उसकी कॉपी है, उस बैंक अकाउंट की डिटेल भी आपको भेजनी है जिससे आपने ये पे किया था। पासबुक की स्कैन कॉपी या कैंसिल चेक आपको इसके साथ में लगाना है यहाँ पर। तो ये इस प्रकार से एक application form आपको मेल करना है, सिग्नेचर करनी है यहाँ पर और प्लेस एंड डेट लिखना है। तो इस प्रकार का मेल आपको भेजना है finance M C C at life care H L L dot com पर और इसकी कॉपी आपको A D G M E at nic dot in पर भी करनी है, ताकि आपको अगर आपका रिफंड नहीं मिला है तो ये रिफंड आपको इश्यू किया जा सके। अभी रिफंड की जो लिस्ट है जिनको नहीं मिला है, पेंडिंग है ये 2018 से 2021 तक के लिए, उसकी लिस्ट यहाँ दी गई है। पीजी के लिए भी दी गई है, यूजी के लिए यहाँ ईयर वाइज लिस्ट दी गई है, जिसमें रोल नंबर, ट्रांजैक्शन आईडी, ये सारा सब कुछ इसमें ईयर के साथ में लिखा हुआ है। तो आपका अगर रोल नंबर इसमें मैच कर रहा है तो आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ में इसको भेजना है। अभी 2022 में भी काफ़ी स्टूडेंट्स को रिफंड नहीं मिला है, तो इसका भी प्रोसेस होगा। इसका जिस प्रकार से ये 2018 से 2021 के लिए हो रहा है उसी प्रकार से हो रहा होगा। और इसमें तो 2022 में काफ़ी सारे स्टूडेंट को अभी तक मिला नहीं, तो मैं सोचता हूँ इसके लिए एक लिस्ट और जारी की जानी चाहिए। शायद एक लिस्ट और जारी होगी क्योंकि इसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट बचे हुए हैं। फिर भी अगर ऐसी लिस्ट जारी नहीं होती है तो इस प्रकार से ये जब 2018 से 21 तक का प्रोसेस दिखाया गया है, ऐसे ही 2022 का प्रोसेस भी होगा। ये सिक्योरिटी मनी कहीं नहीं लैप्स होती है, वो इस कंडीशन में होती है जब आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होते हैं, second राउंड में seat अलॉट करवाने के बाद नहीं लेते हैं, तो इस प्रकार की कंडीशनें होती हैं। अगर उसमें फॉरफिट हो जाती है तभी नहीं मिलती है, बाकी सिक्योरिटी आपको मिलेगी ही मिलेगी। तो ये जानकारी थी MCC के दोनों नोटिस के बारे में, और जैसे ही जानकारी मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।